सबसे पहले मैं आपको Game of Thrones की कुछ बातें बता देती हूँ जिसे एशिया है या अलेदेलग मुल्क है जिसमें इंडिया, पाकिस्तान, बंगलादेश वगरा शामिल है वैसे Game of Thrones भी एक अलग दुनिया है जिसका कॉंटिनेंट इन्ही सबसे बड़ा किंग्डम वेस्ट्रोस है इसके लावा पाकि यहां टोटल स्थार किंग्डम्स राजी है हर किंग्डम को अपना अपना लाड संबालता है और इन साथो विंग्डम्स को संबालने वाला किंग राजा होता है अब शुरुआत होती है कुछ नाइट्स को दिखाने से असल में वेस्ट्रोस के चारुन तरफ एक बड़ी सी दिवार है जो दुसी तरफ रहने वाले लोगों जिंदली जानवरों और शितानी तक्तों को या आने से रोकने के लिए बनाई गई है और ये नाइट्स इस दिवार पर पेरा दीते हैं अब ये नाइट्स पिर दिवार की दोसे तरफ जाती है चकर लगाने जहां का अजीब नज़रा देकर वो दंग रहे गी क्योंकि वहाँ पर बहुत सारी लाशे एक डिजाइन में पड़ी हुई थी लाशों की हालत बहुत खराब थी फिर अचानक वो लाशे अपने आपी सिंदा हो जाती है उनका चीरा सफीड आँखी नीली रंगी थी होंटो पर खोन भी लगा हुआ था जिस वज़सी वो बहुत ड्राउनी लग रही थी तब यहां एक ड्राउनासर जॉंबी जैसा दिखने वाला शेतान आ जाता है जिसी जॉंबी डीमन का जाता है जो आते ही बड़ी बेरेमी से दो नाइट्स को मार दीता है तिसरा नाइट ये देकर काफी डर गया फोरन वहां से भाग कर विंटर फैल आ जाता है जो दरसल वहां का एक किंडम है और ये किंडम उस दिवार की सबसे पास वाला किंडम है जैसे वो नाइट आगे बड़ा यहां के सोल्जर्स उसे पकर लेती है जिसके बाद यहां आई नाइट स्टार्क जो इस किंडम विंटर फैल के लॉर्ड है यानि यहां की फाज़त करते हैं यहां के हेड हैं नाइट स्टार्क अपने तिलवार से उस नाइट का गला कर दीती है क्योंकि नाइट के कुछ असूल थी जिससे वो शादी नहीं करेगा हमेशा नाइट बन कर जिन्दी गुजारेगा और जहां रहता है वही रहेगा कभी वहां से भागेगा नहीं को देदे थे यहां उनके अपने पांच ही बच्ची थी दो बच्ची जो जवान थी वो उनके सुतेले बैटे थी जिनमें से एक का नाम जॉन था अब हमें इन साथो किंग्डम का कैपिटल इन्हीं सबसे बड़ा शेर दिखाया जाता है यहां किंग की वाइफ अपने की बच्चे रह रहे थे वास नसल इसलिए क्योंकि उनकी कुछ खूबियां थी कुछ ताक्ते थी उनके पास जिनके बाल गॉल्डन रंगे थी दोनों बच्चे जवान थे बैन भाई थी इनमें लड़की का नाम डेनेरियस था इन दोनों के डैड ने काफी सालों तक इन सा राज़श की उन्होंने जैमी जो कींगी वाइफ का भाई भी है उसे अपने साथ शामिल कर लिया जिस पर जैमी ने डेनेरियस के डैड राज़ा को मार दिया यूँकि वो उनका गार्ड होगा करता था उस टाइम और अब अपने डैड का बदला लेने के लिए डेनेरियस क अपने बेन की शादी इंग्डम्स के सरदार से करवाना चाहता है क्योंकि उसका माना था कि अगर मेरी बेनेरियस की शादी सरदार से हो गई तो उसके इतनी बड़ी फोज मेरी हो जाएगी जिसके बाद में केपिटल शेयर पर हमना करके सभी किंग्डम्स का राज़ा बन अधर किंग नाइट स्टार की किंडम्स आहीं जाती है किंग की आते ही सबी लग इजट में उनके सामने जुक जाती है यहां में किंग की वाइफ का एक और बाय दिखाया गया लेकिन वो बोना था जिससे राजा की वाइफ खास पसंद नहीं करती थी लेकिन उनका जो को यह अब पाइज के पहले उसके साथ गल्द किया और पर उसे जान से माढ दिया जिस वज़से को बहुत दुख हुआ अब किंग नाइट स्टार की वहाँ से शादी नहीं कर सके लेकिन दीनरीयस के शादी सरदार से हो वी गीम, लेकिन सरदार का बता दीनरीयस के साथ खास अच्छा नहीं था, वो उसके साथ काफ़ी बुरा पेशाथा था, लेकिन फिर भी दोनों जिंदगे गुजारी रहे थे, लेकिन क्योंकर डिनेरियस को सिर्दार की जुबान समझ नहीं आती थी इसलिए वहां के लिए डिनेरियस को तीन तोफ़े देता है पहली चीज़ थी तीन किताबे जो यहां की जुबान की थी दूसरा था एक आदमी जो अपसे डिनेरियस का ट्रांसलेटर बनेगा यनि वो इन लोगों की जुबान का तरजमा करके देनरियस को बताया करेगा और तीसरी चीज़ थी तीन रियागन की अंडे जो काफी बड़े थी लेकिन वक्त की सासा पत्थर जैसे बन गे थी नाइट स्टार का छोटा बेटा एक खाली पड़े टावर पर चड़ रहा था जहां वो जैमी और उसकी बेहन इने किंकी वाइफ को एक साथ बड़ी अजीब हालत में देख लीता है अब बच्चे किसी को जाकर बतान न दे इसलिए जैमी उसे मारने के लिए टावर सी नेजे फैंग देता है तिनेरिस अपने हिस्बन सिर्दार की सुबान सीख रही थी साथी साथ उसकी अपने हिस्बन सी तालुग भी अच्छी हो गई थी नाइट स्टार का बेटा टावर सी गिरने की वजह सी मढता थो नहीं लेकिन कोबा में चला जाता है लेकिन फिर भी नाइट स्टार्क अपनी दोनों बेटियों को लेकर केपिटल शिहर जा रही थी जिबके उनका सुतेला बेटा जॉन नाइट बनने के लिए उस बड़ी सी दिवार के पास जा रहा था अब बोने से किंग का बेटा बत्तमीजे करनी लगा जिस वजह से बोने ने उसी तिन थपन लगा दिये पास खड़ा हुआ एक आदमी जो दोसल नाइट स्टार का सोलजर था वो सब देख रहा था और इसका चीरा जला हुआ था अब नाइट स्टार की वाइफ से मिलनी मिनिस्टर आते हैं गेम उफ थ्रोन में मिनिस्टर काफी पढ़े लेकि इनसान को का जाता है जो डॉक्टर, साइंटिस्ट सभी का काम करती हैं और वो इनकी फैमली की खास मिनिस्टर थी उनकी जाने की बाद जोन यहां आता है क्योंकि वो भी जाने वाला था वो यहां अपने सुतेले बाई जो कुमा में जा चुका था उससे मिलने आया था यहां हम साफ साफ देख पाते हैं कि नायट स्टर की वाइफ उसे खास पसर नहीं करती थी लेकिन जोन अपने बेहन बाईों से प्यार करता था बेशिक वो सुतेले ही क्यों ना थी जिसके बाद में वो अपनी छोटी बेहन के पास जाकर उसे चुटी से दलवार गिफ्ट करता है क्योंकि वो आम बच्चियों जैसे नहीं थी बलकि खास थी उसे भी वोरेयर बनना था बच्चपन से ही वो बहादुर थी जिसके बाद जोन नायट बनने अपने रास्ते पर और नायट स्टार्क अपने रास्ते पर ने करने लगती है जाते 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 जान उनसे अपनी मौम के बारे में पूछता है कि मैरी असल मौम कहाँ है और वो कौन थी नायट स्टार्क कहते हैं कि जो तुम सफर से लोटो गी पर नाइट स्टार्क उनकी इस बास से सहमत नहीं होते और मना कर दीते हैं सफर में जोन की साथ बोना भी जा रहा था क्योंकि वो दिवार के पाथ जा रहे थी इसलिए वो भी दिवार को करीब से देखना चाहता था यहां कुछ क्रिमिनल्स इन्ही मुझरिम भी साथ जा रही थी चूंकि वो नाइट स्टार की बेटी आपस में बातें कर रही थी क्योंकि आगे चलकी उनकी शादी होने वाली थी लेकिन यहां किंग का बेटा देखता है कि नाइट स्टार की चोटी बेटी एक गरीब लड़की के साथ तलवार से कीज रही है जो चीज उसे बिलकुल अच्छी नहीं लगी वो अपने तलवार लेकर उस लड़की की चेरी पर कट लगा देता है यह देकर बच्ची को गुसा आ गया क्योंकि वो गरीब लड़का उसके दोस था इससे लिए वो किंकी बेटी जिसके साथ उसकी बेहन की शादियों ने वाली थी उसे मारने लगती है पर वो खुट को चुड़वा कर नाइट स्टार की बेटी को ही नीचे किरा कर उसे मारने लगता है पर तब यहां बची का वुलफ आकर किंकी बेटी की हाथ पर काट लेता है जिससे वो काफी जखमी हो गया तलवार भी उसकी हाँ से चूट गई तब नाइट स्टार की बेटी उसकी तलवार फुरन उठा कर तिलाब में फैकर यहां से भाग जाती है अब नाइट स्टार का बेटा जो कुबा में था उसे मारने के लिए एक आदमे आता है जिसके पास खंजड था इससे पहले वो बच्ची को नुक्सान को जाता यह नाइट स्टार की वाइफ इन्ही बच्ची की मौम आकर उसे रोग दीती है क्योंकि इस वक्त वो यह चुपी होई थी वो उस आदमे से उसका खंजड चीन देती है तब यहां उनका वुल्फ आकर उस आदमे की गरदन पर काट लेता है जिससे उसका इतना कौन बेता है कि मौके पर इसकी मौत हो जाती है इस वज़े से नाइट स्टार की वाइफ को भी अजिब लगने लगा और वो अपने इस बेंट नाइट स्टार सी मिलने के लिए निकल जाती है अब क्योंकि नाइट स्टार की बेटी की वुल्फ ने किंग की बेटी को काटा था इसलिए वो उसे वागा देती है ताकि वोई उसकी वुल्फ को मारना दे पर सिपाही उसे पकड़कर किंग की पास ले जाती है यहां किंग का बेटा और खुद उसकी बेहन छूट बोल देती है कि इसकी वुल्फ ने किंग की बेटे को बिना बात के ही काटा है वो यह नहीं बताते कि किंग की बेटी ने भी काफी बुरा किया था वो अपनी बेहन को छूट बोलता हुआ देकर नाइट स्टार की छूटी बेटी काफी कुछ से में आ जाती है इसलिए वो अपनी बेहन को मारने लगती है कुछी दियर में नाइट स्टार किपिटल शेर पहुंच जाते हैं यहां उने मिलने के लिए कौंसल बुलाया जाता है यहां उनकी मुलाकाब किंग के भाई एक लॉर्ड जो सरा बिजनस समवालती है उनसे और एक रिपोर्टर लॉर्ड से होती है जिनने अनगलक जगा पर अपने खबरे चोड़े हुई थी जो सारे जनकारे लाकर किंग को देती है एक बुड़ा आदमे पे उनसे मिलता है जो यहां के मस्टर है अब डिनेरियस को पता चलता है कि वो मा बनने वली है और उसका जो ट्रांस्लेटर है वो सारे खबरे किंग तक पहुंचाता है कद के जरी उसने किंग को बताया था कि देनेरियस की शादी सिर्दावर से हो गई है जो यहां नए बनने वली वारियर्स योधा को तलवार बाजी सिखा रहा था उसके अंकन इन्ही नाइट स्टार की भाई उसे बताते हैं कि मैं दिवार के दोसे साट पर जा रहा हूँ क्योंकि मैं एक रेंजर हूँ और एक रेंजर ही चक्र लगाने चान बिन करने दिवार के उस पार जा सकता है विंटर फैल में नाइट स्टार की उस बेटे की आंग खुल जाती है जो कुमा में चला गया था गोश में आने पर उसे पता चलता है कि में ये दोन्यों टांगे खराब हो गये उसे तो ये तक याद नहीं था कि मुझे टोवर से गिढ़ाया किसने था नाइट स्टार की वाइफ केपिटल शेयर पहुंच आती है जहां उनकी हिस्बन थी वो यहां आकर लॉड सी मिली जिसके साथ उब बच्पन में रहा करती थी बच्पन में ये लॉड उन्हें पसंद करता था नाइट स्टार की वाइफ को लगता है कि वो आज भी मुझे पसंद करता है इसलिए उस पर गुस्सा करती है क्योंकि वो तो उसे अपना चुटा भाई समशती थी अब थोड़ी दिर में ये नाइट स्टार भी आ जाती है उनकी वाइफ उन्हें वो खंजर दिखाती है जिसके जरी उस आदमी ने उनकी बेटे पर हमला करने की कोशिश की थी ये खंजर बहुत ही खास और मेंगे स्टील से बना था इस स्टील को गेम ओफ थ्रोन में बहुत कीमती बना चाता है ये लॉट पताता है कि ये खंजर तो होने का है यनि केंकी वाइफ की भाई का पर इन चीज़ों में ज्यादा ना पड़े इसलिए नाइट स्टार अपनी वाइफ को वापिस निडम विंटर फैल पेश देते हैं साथे नाइट स्टार अपनी चोटी बेटी को तलवार बाजी सिखाने के लिए उसके पास तलवार बाज को पेशते हैं जो आज से तलवार बाजी सिखाएगा नाइट स्टार की चोटी बेटी जो अभी अभी कोमा से बाहिर आया था उसे एक सपना आता है जिसमें वो तीन आँखों वाले परिंदी को देखता है लेकिन तभी अचानक उसकी आँखों जाती है उसके सामने सुतेला भाई खड़ा था जो उसी नाइट स्टार के बड़े बेटे के पास ले जाने रहे था और क्योंकि वो बच्चा अभी चल नहीं सकता था तो उसे उठाने वाँ एक आदमे को बुलाया जाता है जो किताब वेस्ट्रोस की तारीक की बारे में है यह एकर बुड़ा आदमें उनके सामने वो किताब भी लेकर आता है इसे नाइट स्टार भी पढ़ने लगती है क्योंकि वो जानना चाते थी जहाँ एक ज़ले हुए सोल्जर का भाई और तल्वार बास एक दूसरे की मुकाबले में आती है इनका मुकाबला था कि दोनों ने एक दूसरे को घोड़े पर से गिराना है और जो भी पहली घोड़े से गिर गया वो हार जाएगा जिसने गिराया होगा वो जेज जाएगा अब यहाँ जेले हुए सोलजर का भाई बहुत कतर नाक था क्योंकि अपने भाई का चीरा इसने ही चलाया था जैसे उनका मुकाबला शुरू हुआ सोलजर का भाई तलवार बास की सिदा गर्दन पर रोड दे कर मारता है जिससे वो इतना सक्मी हो गया कि फुरान नीचे गर जाता है तीजी से उसका खौन मेने लगा जिस वज़ज़ से तलवार बास की वहीं मोथ हो जाती है लाइट स्टार की वाइफ जब विंटर फेल जाने के लिए निकलने लगी तो वहाँ उन्हें बोला देख जाता है इसलिए वो अपने सिपाहियों को कहकर उसे पकड़वा लेती है अब टूर्णोमेंट में अगला मुकाबला एक प्रिंस राजकुमार और जले हुई सोल्जर के भाई के बीच में था जैसे मुकाबला शुरू हुआ तलवार मालकर प्रिंस उसे बड़ी असानी से नीचे गिरा दीता है अब क्योंकि सोल्जर का भाई हार गया था इस वज़े से उसे इतना गुसा आया कि वो फुरां खड़ा होकर प्रिंस को मारने लगा अपने भाई की इस सरकत पर जिले हुए सोल्जर को बहुत गुसा आया वो जल्दी सी मैदान में आकर अपने भाई को रोकता है उसे लेडने लगा ये चीज़ देकर किंग को बहुत गुसा आया वो फुरां अट खड़े हुई चिला कर उन्हें लड़ाई बंद करने को गयती है अब सोल्जर का भाई गुसा होकर वाँ से चला जाता है नाइट स्टार्क जब रिपोर्टर लॉड सी बात करती है तो यहां उन्हें वो बड़े चनकारी मिलती है रिपोर्टर लॉड बताती है कि सबसे पहले किंग की राइट हैंड जिसके बारे में आप जनकारी कठा कर रहे हैं उनकी मोद को दर्ती तोर पर नहीं होई थी बलके उन्हें जेर देकर मारा गया था नाइट स्टार की बेटी बिल्ली का पीछे करती करती एक काफी बड़े केफ गार में आ गई थी जहां उसे ड्रेगन की वो बड़े-बड़े स्केलिटन धालजी पड़े मिलती है क्योंकि जो नाइट स्टार का खानदान है वो ड्रेगन पर सवारी कर सकती है उन्हें कंट्रोल कर सकती थी पर हेरेट अभी तक यहां कोई ड्रेगन दिखाई नहीं दिये थी अब किंग एक कांसल बिढ़ाती है जिसमें वो नाइट स्टार को भी बुला लेती है और फोरन डिवेरियस को मानने का हुक्म देती है क्योंकि उन्हें खबर हो गई थी कि वो माद बने वानी है इसलिए उन्हें डर्ट था कि वो अपने और बागे किंडम्स के साथ मिलकर केपिटल शेयर पर हमला कर सकती है पर नाइट स्टार क इस बात की मुखालफत करती है जब किंग उनकी बात नहीं मानते जित पर अड़े रहे तो वो अपने किंग के राइट हैंड वाला ओधा चुड़ कर वहां से चले चाहती है वो समान पैक करके निकलने ही वाले थी यह तभी उनकी पास लौड आता है जो उनकी एक औरत से मिलवाता है जिससे मरने से पहले किंग के राइट हैंड भी मिली थी और यह औरत आवले किंग के सुटेले बेटे की माँ थी इस जिससे नाइट स्टार्क यह पतल लिगवाना चाहती थी यह आखिर की इंकी वो राइट हैंड आवले की इस सुटेले बेटे में इतने दिसस पे क्यों दिखा रहे थी केपिटल शेहर में जैमी नाइट स्टार्क को अपने सोल्जर की मदद से गहन लीता है और ऐसे उसने नाइट स्टार्क की सभी सोल्जर्स को मार दिया और खुद नाइट स्टार्क से लेंडनी लगा यहां उनकी बीच काफी देर तक तलवार बाजे चलती रही लेकिन तबी बीचे से जैमी का सिपाई आकर नाइट स्टार के टांग में तलवार गुसा दीता है जिससे वो इतना जखमी हो गई कि फूरन वही बिहोश हो जाती है जब उनकी आँख खुली तो वो अपने सामने किंग और उनकी वाइफ कुपाती है जिस भार से गुसा हवगर कींग उनने थपड मार देती है और नाइट स्टार को दुपारा यहां का राइट हैंड बना दीती है नेरियस ड्यगं की अंडे को आग में रग दीती है पिर जैसे उसे उठाने लगी, वो उसकी सर्वेंट आकर खुद अंडा पकड़ लेती हैं, ताकि उसकी हाथ न जल जाएं, पर हेरत या उसकी सर्वेंट के दोनों हाथ जल जाती हैं, जिकर डिनेरियस को कुछ नहीं होता, जिंगल में नाइट स्टार के दोनों बेटी और सु करती हैं, या उसके दोनों बाई आकर तीर मालकर जंगली आदमी को तो माल गिराती हैं, लेकिन जंगली लड़की को पकड़कर उसे बंदी बना लीती हैं, उधर बोने को जब सब के सामने पेश किया गया, तो वो कहता है कि मेरी तरफ से एक आदमी आपकी सिपाहीं से लड पर उनकी तबित खराब भी हो रही थी, लेकिन उनका जो साथी था, वो अब भी मुसैसल की को शिराब पिलाए जा रहा था, जो सोलजर बोने की साइड से लड़ रहा था, वो दूसरे सोलजर को अच्छा मज़ा चुखाता हैं, वो काफी मारने की बाद उसकी गरदर में त सोचने लगते हैं, कि इस वक्त के जो किंग हैं, उनके खांदान में किसी के भी बाल गोल्डन नहीं होती, खुद किंग के भी नहीं हैं, उनके काली हैं, लेकिन उनकी तीनों बच्छों के बाल गोल्डन हैं, जैसे जैमी के हैं, उते दिनेरियस का बाई दिनेरियस और उसक इतनी तकलीफ होई कि मोगी परी तड़क-ड़क कर उसकी मौत हो गई अब हमें जैमी, कींग की वाइफ और बोने के डेर डिखाए जाती है जो जैमी के पास आकर उसे अपने बुसरे सिपाही देता है और उसे अपने बाई बोने को बचाने के लिए बेज देता है केपिटल शेहर में नाइट स्टार किंग की वाइफ से कही थी कि मुझे तुम्हारे और तुम्हारे बाइ जैमी की बीच की तालुका तब पतर चल गया है और जब किंग वापिस आएंगे तो मैं इस गलत तालुका उन्हें बता दूँगा हमें किंग दिखाएगी जो बीमार हालत में बिस्सर पर पड़े थी क्योंकि जब वो शिकार पर गए थी तो वहां काफी जखमी हो गए थी शिराप पेने की वज़े से उनकी हालत दिगरती जा रही थी इसलिए वो अपने पास नाइट स्टार को बुलाती है और उन से एक खत लिखवाती है इसमें वो नाइट स्टार को पूरी जगा का प्रोटेक्टर इन्हें हिफाज़त करने वाला बनाती है जिसका मतलब कि जब किंग मर जाएंगी तो नाइट स्टार पूरे किंग्डम की हकोमत को संभादेंगी पर जिब किंग का बेटा बड़ा हो जाएगा तो थ्रोन इनी तक राजगदी उसे मिल जाएगी मतलब अगला किंग उसे बना दिया जाएगा पर नाइट स्टार किंग के बेटे की जगा थ्रोन की असलिए हकदार का लिखता है वो ये नहीं लिखते हैं कि राजगेदी उसे मिली बलके वो ये लिखते हैं कि जो इसके काबिल होगा जो इसका हगदार होगा वो एक किंग बनेगा उधर दिवार के पास लॉर्ड कमांडर जो उनको अपना सर्विंट बना लेता है जो आज की बात उनकी सेवा करेगा उनके लिए खाना बनाएगा जो बात जो उनको काफी बुरी लगी क्योंकि वो एक रेंजर बनना चाहता था टेपिटल शेहर में नाइट स्टार्ट लॉर्ड को अपने पास बुलाते हैं केनी लगे यहां के जो शांती वाले लोग है इन जो सकून रखने का काम करते हैं उनको बोलो अब वो मेरा साथ दी इसके बाद नाइट स्टार को थ्रोन वाले कमरे में किंग का बेटा बुलाता है जहां उसे पता चल गया था कि मेरे डेड इन्हीं किंग माले गई है और अब मैं ही वहां का किंग हूँ इसलिए वो राजगदी संभाल लेता है लेकिन तबीहा नाइट स्टार किंग की गार्ड को किंग का लिखवाया गया आखरी ख़द दिखाती है जिसमें लिखा था कि नाइट स्टार वहां कड़े शांती वले लोगों को तिंकी वाइफ और उसके भाई जैमी की बिच की तालुकात के बरे में बताया देती है पर इस बात से शांती वले लोगों पर उल्टा ही असर होता है ये सुनकर उन्हें गुसा तो आया नाइट स्टार की चोटी बेटी को भी पकरन लेती है लेकिन उसके तलवार बाज बच्ची को वहां से बगा देता है अब दिवार की दोसी तरफ से दो लाशी आती है जो लाशी उन नाइट स्टार की थी जो दिवार की दोसी तरफ गए थी नाइट स्टार के भाई की साथ अब तक उनकी भाई का भी कोई अतापता नहीं था क्योंकि उनका भी खाले घोड़ा ही वापिस आया था अब लॉर्ड कमांडर जोन को बताती है कि तुम्हारे सुतिरी डैड नाइट स्टार को क्पिटल शेर में कदार केकर पकड़ लिया गया है ये सुनकर जोन को गुसा आ गया अपने डैड को बचाने के लिए वो क्पिटल शेर में जाने की बात करता है जिस पर लॉर्ड कमांडर उसे नाइट के वादे याद करवाती है जिसके मताबिक एक नाइट की कोई फैमली नहीं होती और उन्हें कोई फरक नहीं पढ़ना चाहिए ये साथों किंग्डम्स में क्या हो रहा है अब दिवाल के पास एक लाश अचानक सिंदा हो जाती है जो बहुत बयानक बन गए थी और वो लॉर्ड कमांडर पर हमला कर दीती है पर तब यहां जॉन आ जाता है लॉर्ड कमांडर को बचाने के लिए वो तलवार से लाश का हाथ कर देता है जो हाथ कट कर नीजी किर जाता है कि वो लाश के पेट में तलवार कुसा देता है पर लाश को कुछ नहीं होता इसलिए जॉन उसकी तरफ लाटन फैंकर आग लगा देता है लाश जन गई जिसमोगी का फाइदर ट्राकर जॉन लॉर्ड कमाडर को लेकर वहाँ से भाग जाता है उधर सरदार की बहुत सारे लोग उस पर गुस्सा करने लगी कि उसने लड़के को करतल से पकड़कर उसके गड़े की हड़ियां तोड़ दी जिससे वो वहीं मारा गया बोना अपने साथियों के साथ अपने डैड के पास पहुंचा जहां उसके डैड नाय स्टार के बेटे की साथ लड़ाई की तयारियां कर रहे थी और वो अपने बेटे बोनी और उसके साथियों को भी अपने साथ लड़ाई में शामिल कर लीती है किंग का बेटा एक सीनियर सिपाही को बुढ़ा भोलकर उन्हें वहां से रिटाइट कर देता है कि अब से तुम हमारे लिए काम नहीं करोगी जिस पास से सिपाही को इतना गुसा आया कि वो खुदी अपना ओदा छोड़ कर वहां से चिला गया जिसके बाद किंग का बेटा उनके जगा चेमी को दे रेता है अब नाइट स्टार की बड़ी बेटी किंग की बेटे के सामने आकर बैट कर उसे माफी माँदी है क्योंकि वो लोग जंग लड़ने को तयार थी उन्होंने अपने पुरे टेम भी बना ली थी जिनी लेकर वो पुल के उपर पहुंचती है अब पुल पार करने के लिए उन्हें के लिडर की इजाज़त की जरूरत थी और जब नाइट स्टार की वाइफ इजाज़त लिने जाती है तो लीडर का कहिना था कि मैं तुम्हें पुल पार करने की इजाज़त तब ही दूँगा जब तुम्हारा बेटा मेरी बेटी से शादी करेगा और तुम्हारे चोटी बेटी को भी बड़ी होकर हमाई लड़के से शादे करनी होगी जिसके लिए वो मान गई तब लीडर भी उलपार करने की इजाज़त दे देता है लर्ड कमांडर की जो ने क्योंकि जान बचाई थी इस वज़े से वो उसे बहुत खुश थी और उसे अपने खांदानी सबसे पुरानी खास लोगे की तिलवार देती है इनाम की तोर पर इनेरियास के हजबन की चाती पर ज्वार लगे थी उस वज़े से वो इतना जखमी था कि उसकी हलत खराब हो रही थी वो इतना कमसोर हो गया कि अपने घोड़े से ही नीची गर्चाता हैं जो देखकर उसके लोग उल्टी-उल्टी बाते बनाकर गदारे करने का सूचती है क्योंकि ये लोग उससे अपने सरदार मानती है जो ताकतवर हो लागे कमसोर ये देखकर देनीरियस वहां की एक औरत से मिलती है जो जादो करनी थी ये जादो जान दी थी उसे देनीरियस अपने घजबंको बिवटी करने का कहती है जादो करने कहती है कि मैं त sowारी खगर को ठीक तो कर दूंगी पर इसकी बदले में नाइट स्टार के बड़े बेटी की चाल थी उसने सिर्फ 2000 सिपाही यहां बेजे थे हमने करने की लिए ताके उनका दिहान बढ़के और खुद वो जाकर जैमी को पकरन ले होता भी बिल्कुल ऐसा ही है नाइट स्टार का बेटा जैमी की सिपाही को बड़ी असानी से हरा कर आखिर में जैमी को भी पकरन लेता है उसे जखमी करके बंदी बना लेता है के पिटेश यह में नाइट स्टार अपने बेटियों को बचाने के लिए किंग की बेटी की बात पर राजी हो जाती है और सब के सामने आकर खुद को करदार मानी लेती है पर केंग का बेटा जो बहुत बेमान था वो वादा किलाफी कर दीता है अभी भी उन्हें माफ नहीं करता बलकि अपनी सिपाही को कहेकर उनका सर कलम करवा दीता है इसलिए कि वो करदार है और उसकी वाइफ को भी पता चल गया था कि गेंग की बेटे ने उन्हें मरवा दिया है जिस बास से दुनों को काफी दुख हुआ उसका बेटा तो गुस्से मी और दुख मी जैसी पागल हो गया था अब नौर्थ की सारी सिपाही नौर्थन एरे को बागर किंडम से अलग कर दीते हैं और अब यहां का नया गिंग वो नाइट स्टार की बेटे को बना दीते हैं और टेनेरियस का बच्चा मरा हुआ पैदा होता है पता चलता है कि यह सबकुछ उस जारुगणी ने जान बोच के किया था क्योंकि उसका हस्बन यहां की लोगों को परेशान किया करता था अब क्योंकि वो जिन्दा लाइश था तो नाचे करेंबे डिनेरियस उसकी मुँपर तक्या रखी गुदे उसे जान से मार देती हैं फिर उसकी लाश को जिलाने की सारी तयारियां कर देती हैं वो ड्रेगन की अंडों को भी आगमी रख दीती हैं और खुद भी उसमें बैट जाती हैं काफी टाइम की बाद जब आग भुज गई तो लोगवाँ चेकरने के लिए आएं जो हम बड़ा ही हरान करने मुले सीन देखती हैं आग की वज़ज़ सी उसके सरे कपड़े जल गए थी पर देनेरियस को ज़रा भी कुछ नहीं हुआ था और तो और उसके तीनों अंडों में से जो अगर निकल कर बाहिर आ गई थी जो डेनेरियस के कंदे पर आकर बैट जाती हैं यह दिकर ट्रॉसलेटर काफ़ी हरान रह गया वो और कुछ लोग वाँ डेनेरियस के सामने गट्लों के बेल बैट गई उसके सामने जुक जख जाती हैं कि वो जान गए थी कि डेनेरियस बहुत खास है और इसी की साथ पहले सीजन इदर ही खरत मुझाता है